नमस्कार, लोकसभा चुनाव से जुड़ा capital TV का खास शो 24 करण विपक्ष बेदम देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। एक तरफ बीजेपी 2024 चुनाव को लेकर दिल्ली में दो दिनों का महामंथन कर रही है, 370 प्लस के टारगेट पर रणनीति बनाई जा रही है, तो दूसरी तरफ विपक्ष समेटने में ही सिमटती जा रही है। दिल्ली में केजरीवाल की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है, ममता बनर्जी भी बुरी फंसी हैं और कांग्रेस का तो हाल ही बेहाल है। महाराष्ट्र के बाद मध्य प्रदेश कांग्रेस में बड़ी टूट की खबर है। 19 फरवरी को कमलनाथ के बीजेपी में शामिल होने की चर्चा है और सिर्फ कमलनाथ ही नहीं, कमलनाथ के बेटे नकुलनाथ समेत 12 विधायकों के भी बीजेपी में शामिल होने की खबर है। और बात उत्तर प्रदेश की करें तो अखिलेश यादव को भी बड़ा झटका लग सकता है। खबर है कि सपा के 13 विधायक इस्तीफा दे सकते हैं। तो आज अलग-अलग पार्टियों में मची भगदड़ पर ही चर्चा करेंगे। मेरे साथ जुड़े हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar और एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। सर, आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
दिल्ली में बीजेपी का महामंथन चल रहा है और जेपी नड्डा ने कहा कि जिन राज्यों में बीजेपी की सरकार नहीं है, जैसे पश्चिम बंगाल, तेलंगाना, वहां पे भी हमारी सरकार आएगी। पूरी रणनीति बनाई जा रही है, पर ये विपक्ष में क्या हो रहा है?
देखिए, विपक्ष को भारतीय जनता पार्टी इस बार साइकोलॉजिकली इतना डिमोरलाइज कर देगी कि चुनाव से पहले ये लोग बिल्कुल सरेंडर मोड में आ जाएंगे। भाषा खराब होगी, गाली गलौज देंगे, कहीं हिंसा भड़काई जाएगी, कहीं, क्योंकि आप देखिए क्या प्लान है। मैं देखता हूं उन दलाल पत्रकारों को और कुछ पत्रकार एनालिस्ट बनकर के टेलीविजन चैनल पे 370 कैसे आ जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। प्रधानमंत्री मोदी ने आज क्या किया, इसको कहते हैं साइकोलॉजिकल वॉरफेयर। 370 370 कर करके कर करके कर करके इन लोगों का दिमाग जो है उसको सुन्न कर देंगे प्रधानमंत्री मोदी। उन्होंने कहा कि लोग पूछ रहे हैं कि भाई कैसे आएगा 370, तो प्रधानमंत्री मोदी ने मंत्र दे दिया है। 11,000 के आसपास डेलीगेट्स हैं, प्रधान स्तर के लोग हैं। उन्होंने कहा वापस जाइए आप लोग और अपने अपने पोलिंग बूथ के ऊपर रिसर्च कीजिए, एनालाइज कीजिए, पिछले 3 चुनावों में भारतीय जनता पार्टी को कितना वोट मिला है आपके पोल बूथ पे, और उस 3 रिजल्ट्स में जो सबसे ज्यादा वोट मिला उसमें 370 वोट एक्स्ट्रा कैसे डालना है उसकी रणनीति बनाई है। मतलब जितना वोट आया उसमें 370, हर जगह 370, 370, और ये सारे पोलिंग बूथ में सब लोगों को टारगेट दिया गया है कि 370 वोट एक्स्ट्रा डालो और अब की बार एनडीए 400 पार।
बिल्कुल सर, तो ये जो दो दिनों का दिल्ली में राष्ट्रीय अधिवेशन है बीजेपी का, क्या कुछ बैठक में चल रहा है और ये बैठक चुनाव से पहले बीजेपी के लिए, एनडीए के लिए भी कितना इंपॉर्टेंट होगा?
देखिए, बीजेपी के लिए तो महत्वपूर्ण है ही, उससे ज्यादा खतरनाक है विपक्ष के लिए, क्योंकि पीएम मोदी तो इस मोड में हमेशा रहते हैं।
हम्म।
और इस बीच जैसा डॉक्टर साहब ने कहा कि प्रधान स्तर के 11,000 कार्यकर्ता और उनके नीचे 7 लाख गांवों में एक एक व्यक्ति भारतीय जनता पार्टी का होना चाहिए जो मोहल्लों को निगरानी करेगा, यानी कि मोहल्ला स्तर पर, वार्ड स्तर पर भारतीय जनता पार्टी की पहुंच बनाने के लिए पीएम मोदी ने ऐलान कर दिया। अब ये जो स्ट्रेटजी है, जिस तरीके से गुजरात में पन्ना प्रमुख की भूमिका बढ़ाए थे पाटिल साहब, उसी तरीके से अब लोकसभा चुनाव में हर मोहल्ले तक भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हैं वो पीएम मोदी की सारी उपलब्धियों को घर घर तक जाकर बताएंगे। अब ये जो स्ट्रेटजी है वो विपक्ष के लिए बौखलाहट, परेशानी का बड़ा आधार बनता जा रहा है, क्योंकि जितनी पार्टियां, जो रीजनल पार्टियां इस बीच भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़ रही है, जैसे और कुछ जुड़ने वाली है। अकाली दल के अंदर कंफ्यूजन चल रहा है। अभी भी रिपोर्ट आई है कि अकाली दल के 75% लीडर, जो बड़े लीडर हैं, वो चाहते हैं भारतीय जनता पार्टी के साथ गठबंधन हो, लेकिन इन लोगों का मानना है कि थोड़ा इंतजार कर लो, अभी किसान का मामला चल रहा है तो थोड़ा इंतजार कर लेते हैं, 10-15 दिन के बाद, 20 दिन के बाद भी ये देखा जा सकता है, लेकिन गठबंधन होना तय है। लेकिन दूसरे तरफ क्या चल रहा है, जितने जो विपक्षी पार्टी के नेता हैं जो खुद के लिए भस्मासुर बने हुए हैं, जैसा कि आपने बताया मध्य प्रदेश में ऐसा हो रहा है, उसके बाद उत्तर प्रदेश में ऐसा हो रहा है, फिर महाराष्ट्र में क्या चल रहा है, हर जगह पर अलग-अलग पार्टियों के स्तर पर देखेंगे तो समाजवादी पार्टी है, अखिलेश यादव बड़ी-बड़ी बातें करते हैं, इनके पार्टी के नेता छोड़कर जा रहे हैं। क्यों जा रहे हैं? क्योंकि आपने रणनीति गलत बनाई। आप सोचते हो कि मुलायम सिंह यादव के बेटे हैं, सपा प्रमुख हैं, हम जो कह दिए वही फैसला होगा। राज्यसभा की सीटें, 3 सीटें आप जीतने वाले थे, अब सिमट कर 2 हो जाएंगे, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने आपके इसी अंतरकलह को देखते हुए 7 सीटों पर जीत के पूरे दावे के साथ 8वां उम्मीदवार उतारा, और वो भी जो आपकी पार्टी का नेता रह चुका है, राज्यसभा जा चुका है, संजय सेठ को 8वां उम्मीदवार बना दिया। आपने क्या किया, मुंबई से एक ले आए जया बच्चन, क्या करती है राज्यसभा में, हंगामा करती है राज्यसभा के अंदर और अपने आप को सेकुलर दिखाने की कोशिश करती है। पल्लवी पटेल ने कहा यह बच्चन रंजन को हम नहीं जानते। क्यों कहा? क्योंकि सब बाहरी उम्मीदवार है, रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर आलोक रंजन को बना देंगे। आपके पार्टी के नेता आपके साथ क्यों रहें जब उसको भविष्य नहीं दिखता है? तो, तो ये भस्मासुर बने हुए हैं अपने आप के लिए, और इसीलिए ये जो दो दिन का महामंथन है उससे जो अमृत निकलेगा उसके बचे हुए बीस यही लोग पीने वाले हैं।
बिल्कुल, जैसे कि राजीव सर ने समझाया कि भविष्य नहीं लोगों को दिख रहा है, इसलिए इस तरह का फैसला लिया जा रहा है। कमलनाथ के बेटे नकुलनाथ, जिनके बीजेपी में जाने की खबर है, क्या यही वजह हो सकती है?
देखिए, कमलनाथ भी जाएंगे, उनके बेटे भी जाएंगे, उनके साथ दर्जन भर कांग्रेस लीडर भी आएंगे। नैया डूब रही है। बार बार इस बात को हम लोग कहते आ रहे हैं कि जब जहाज डूबता है चूहे सबसे पहले भागते हैं। अभी तो शुरुआत है। ये अमित शाह का अभी देखिए दो दिन तीन दिन पहले झटका लगा महाराष्ट्र में, चीफ मिनिस्टर लेवल का व्यक्ति कांग्रेस पार्टी को छोड़ के आ रहा है। अब आपका फिर एक एक्स चीफ मिनिस्टर वो जा रहा है, एक दो चीफ मिनिस्टर और हैं एक्स चीफ मिनिस्टर, वो भी लाइन में लगे हुए हैं। यहां दरवाजा तो खोल दिया गया है, फिल्टर अमित शाह और बीजेपी को करना होता भाई इसको रखा जाए या इसको छोड़ दिया जाए, इसके रखने से फायदा, भगदड़ मचा हुआ है उधर। कारण क्या है? कारण ये नौसिखिए जो पॉलिटिक्स में आ गए हैं। राहुल गांधी के बर्ताव, उनका जो व्यवहार है, उनका जो घमंड है, I know everything, बाकी जो पार्टी के अंदर काम करने वाले लोग हैं वो मेरे गुलाम हैं, ये तो बड़ा दिक्कत है। जमाना बदल रहा है, पार्टीज के जो बड़े-बड़े लीडर हैं उनको भी अपना तौर तरीका बदलना होगा। राहुल गांधी हैं जो अपने आप को सुधारना ही नहीं चाहते। तो आप देखिए उनके पिता के साथ कमलनाथ, कोई आदमी ये अगर कहता एक सप्ताह पहले या दो महीने पहले कि कमलनाथ भारतीय जनता पार्टी में जा सकते, लोग हंसते। तो कोई कारण तो जरूर है, और ये कारण भारतीय जनता पार्टी कोई खरीद के नहीं कमलनाथ को लेकर के आ रहे हैं, अशोक चौहान को खरीद के नहीं, कोई पैसे देकर के नहीं उनको लाया जा रहा है। They are tallest leaders of their own states, और उनको आप राहुल गांधी आप कॉर्नर में बिल्कुल ऐसे पोजीशन पे धक्का दे देते हैं, उनको आप बेइज्जत करने का कोई कोर कसर नहीं छोड़ते हैं, तो आदमी क्या करेगा? और ये कब होता है? जब आपकी दृष्टि वो ओझल हो जाती है, चमचे जब आपको घेर लेते हैं, सलाहकार बेवकूफ होते हैं, सब वहां पे करियरिस्ट लोग सैलरी उठा करके राजनीति करवाते हैं। राहुल गांधी सैलरी दी जाती है, तो वेतन भोगी राजनीतिक कार्यकर्ता अगर आप उसके सहारे अगर आप चलेंगे तो पॉलिटिक्स आपके लिए उचित जगह नहीं है। राहुल गांधी की वजह से एक बहुत बड़ा चंक अभी बीजेपी में आएगा या किसी दूसरी पार्टी में जाएगा। और दूसरी चीज, दूसरा कारण यह है कि जो प्रधानमंत्री मोदी का जो ऑन स्लॉट है, कि जहां अंधकार छा जा रहा है विपक्षी पार्टियों के लीडर को कि भाई अब हमारा फ्यूचर जो है डार्क है, मोदी जी के शरण में चलते हैं, इसलिए ये टूट फूट हो रहा है।
बिल्कुल सर, बिल्कुल हर राज्य में कांग्रेस पार्टी में टूट की खबर है, लेकिन आज मध्य प्रदेश को लेकर चर्चा करना बहुत जरूरी है क्योंकि कभी भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट हो सकता है जिस तरह से हलचल की खबर सामने आ रही है। अगर कमलनाथ, नकुलनाथ समेत तमाम ये विधायक जिनकी हम चर्चा कर रहे हैं वो बीजेपी में जाते हैं तो मध्य प्रदेश में कांग्रेस पार्टी का क्या होगा?
देखिए, कांग्रेस पार्टी तो मध्य प्रदेश में ऐसे भी खत्म हो जाएगी, लेकिन थोड़ी समस्या भारतीय जनता पार्टी के लिए भी रहेगी। इतना आसान नहीं है। भारतीय जनता पार्टी इस बात पर विचार कर रही है कि लाने के बाद हमको बैलेंस कैसे करना है, इसलिए कमलनाथ के संन्यास की बात होगी। कमलनाथ एक्टिव पॉलिटिक्स में भारतीय जनता पार्टी में नहीं रह सकते, हालांकि नकुलनाथ रह सकते हैं, क्योंकि ये जो दूरदृष्टि के अभाव की बात, जैसा डॉक्टर साहब ने अभी कहा राहुल गांधी की कितनी बड़ी मूर्खता। आप देखिए, कमलनाथ के कारण ज्योतिरादित्य सिंधिया छोड़कर गए, ज्योतिरादित्य सिंधिया को बैलेंस नहीं कर पाए कमलनाथ को जब सीएम बनाया गया, तो यही बात चल रही थी कि चलिए ज्योतिरादित्य सिंधिया की मांग है कि एक सीएम बना दिए, कम से कम संगठन में हमारी भूमिका दीजिए, मध्य प्रदेश कांग्रेस का प्रदेश अध्यक्ष बना दीजिए। राहुल गांधी ने नहीं सुना, उनको भेज दिया महाराष्ट्र, महाराष्ट्र का प्रभारी बनो, फिर पश्चिमी उत्तर प्रदेश का प्रभारी बनो। मध्य प्रदेश की राजनीति से दूर करने की कोशिश की गई, ज्योतिरादित्य सिंधिया ने सरकार गिराई, विधायक लेकर आए और फिर कांग्रेस की दुर्गति हो गई। इस चुनाव में तो कांग्रेस की दुर्गति हो ही गई। अब कमलनाथ के साथ, क्योंकि इस चुनाव को कमलनाथ जिता नहीं पाए, राहुल गांधी की गलती अलग थी, ये चुनाव सिर्फ क्या कमलनाथ जिता देते? अगर कमलनाथ कांग्रेस को मध्य प्रदेश में चुनाव जिता सकते या अपनी पार्टी को जिता सकते तो खुद की पार्टी बना के अकेले चुनाव लड़ लेते, लेकिन उनको भी एक लीडर चाहिए, सेंट्रल लीडरशिप ऐसी होनी चाहिए, शिवराज सिंह चौहान हो या फिर वहां ज्योतिरादित्य सिंधिया हो या मिश्रा हो या कोई और नेता हो, जितने भी नेता भारतीय जनता पार्टी के मध्य प्रदेश में हैं उनको भी जरूरत इस बात की है कि एक नेता ऐसे हैं आएंगे मोदी जैसे, और मध्य प्रदेश में कम से कम 25-30% वोट हमारे लिए गारंटीड तय कर देंगे और 20% वोट हम लोगों को अपने मेहनत से लाना है। ये राहुल गांधी वहां जाता है, प्रियंका वाड्रा जाती है और वहां पर कमलनाथ के करे धरे पर पानी फेर के चले आते हैं। कमलनाथ ने क्या किया, बैलेंस करने की कोशिश की मध्य प्रदेश के अंदर हिंदुत्व को लेकर कि मध्य प्रदेश में हिंदुत्व की बात चल रही है, भारतीय जनता पार्टी है। धीरेन्द्र शास्त्री के पास गए, छिंदवाड़ा में भी प्रोग्राम करवाया, बजरंग बली के बड़े-बड़े कटआउट लगवाए, हर जगह पर हिंदुत्व की बात की। लेकिन ये राहुल गांधी जाता है वहां, प्रियंका वाड्रा जाती है और वहां पर सेकुलरिज्म के नाम पर देश के दूसरे हिस्से में राजनीति करनी है, मुसलमानों को खुश करना है, बर्बाद करके चले आते हैं। वहां पर जो बचा खुचा आधार कमलनाथ का है वो भी खत्म हो जाता है। अब कमलनाथ यही सोच रहे हैं कि मेरी राजनीति तो खत्म हो चुकी है। 77-78 साल के उम्र में राहुल गांधी भी बार-बार मंच से पूछ रहे थे चुनाव के समय, याद होगा कि आप कितने साल के हैं, कितने साल के हैं, वो अनकंफर्टेबल हो गए और रिटायरमेंट की बात कर रहे थे। अब उनको भविष्य देखना है नकुलनाथ का, और नकुलनाथ के लिए भारतीय जनता पार्टी का दरवाजा खुला है। लंबी राजनीति करनी है, लंबी पारी है, इसलिए जब तक वो तैयार होंगे भारतीय जनता पार्टी के लायक, तब तक भारतीय जनता पार्टी के जो अभी ऊपर के लीडरशिप हैं वो रिटायरमेंट के एज में होंगे, बैलेंस हो जाएगा।
जी बिल्कुल सर, बहुत बहुत धन्यवाद आप दोनों का समझाने के लिए।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो हर राज्य में विपक्ष टूट के कगार पर है, कांग्रेस को लगातार झटके पर झटके लग रहे हैं। बड़े बड़े दिग्गज कांग्रेस पार्टी छोड़ने की पूरी तैयारी कर चुके हैं और सबसे बड़ा धमाका वो भी बहुत जल्द मध्य प्रदेश में होगा। एक साथ कई बड़े नेताओं के बीजेपी में शामिल होने की खबर है और ऐसे में एक और राज्य जहां से कांग्रेस का सूपड़ा साफ होता नजर आ रहा है। आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।